और मेरे सूरवीरों कैसे हो? तो आज हम सॉल्व करेंगे Central Hindu School entrance exam class ninth के 2017 यानी 2017 क्या था 2017 यानी 2017 का question paper. और इसके पहले के वीडियो में हम लोगों ने 10 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे और मैं इसी तरह आपको 10 साल के पेपर के सॉल्यूशन दूंगा, पहले 17 का, फिर 18 का, फिर 19 का और 20 में तो खैर हुआ ही नहीं था। तो और उसके पहले के जितने भी पेपर होंगे यानी 2011 से लेकर 2019 तक का पेपर मैं आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा। तो इसके लिए चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। क्वेश्चन में जैसा भी क्वेश्चन आया था ना, मैंने कुछ लिखा नहीं है, जैसा भी क्वेश्चन आया था सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपको रिप्रेजेंट करूंगा और उसके बाद फिर उसका सॉल्यूशन बताऊंगा। तो चलो शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपने लाइक कर ही दिया होगा। तो देखो क्वेश्चन नंबर इसमें टेन तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था, यानी अगर हम question paper के हिसाब से देखें तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी तक हुआ था। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन। अब इस पेपर का क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखना, क्या दिया गया है कि the base of a triangle is four times its height and its area is 50 square metre, the length of the base is. बढ़िया क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। एक त्रिभुज का आधार इसकी ऊंचाई का चार गुना है और क्षेत्रफल पचास वर्ग मीटर है, तो आधार की लंबाई क्या होगी? तो देखो बच्चा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो एक त्रिभुज बना लो, ठीक है, एक त्रिभुज बना लो। यहां यहां तो आपको फिगर दिख रहा होगा, चलो यहीं बना लेते हैं, ठीक है। एक त्रिभुज बना लिया। अब इस त्रिभुज की खास बात देखो, क्या क्या जो भी उसने बोला है वो फॉलो कर लेना, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले सुनो, ये कह रहा है कि इसका एक ट्रायंगल है और the base of a triangle is four time its height, मतलब हाइट अगर एक्स हो तो इसका बेस जो है वो क्या होना चाहिए, फोर एक्स होना चाहिए, यानी ऊंचाई जो इसका आधार जो है ऊंचाई का चार गुना है, तो ऊंचाई हमने एक्स मान ली, ठीक है, ऊंचाई हमने एक्स मान ली, तो इसकी जो आधार होगा, जो इसका बेस होगा वो कितना होगा, फोर एक्स हो जाएगा, सही है ना इतनी चीज। और ये कह रहा है इसका जो एरिया है, एरिया भी दिया गया ना, एरिया दिया गया फिफ्टी, ठीक। अब हम आसानी से हम निकाल सकते हैं, पूछ रहा है कि इसके आधार की लंबाई क्या है, बहुत अच्छे बाबू। तो इसमें देखो हमको ये पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल, क्या एरिया ऑफ ट्रायंगल यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्या होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल पता है ना सबको, एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई यानी बेस इंटू हाइट, बात खत्म। अब हमें एरिया दिया गया है फिफ्टी और ये हो जाएगा वन अपॉइंट टू, बेस हमारा फोर एक्स और ये कितना है हाइट, ये एक्स है, सही है। तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो यानी हो गया fifty is equal to two into x और एक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब यहां से हम एक्स स्क्वायर निकाल लेते हैं, x square is equal to कितना हो गया फिफ्टी अपॉन टू, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, यानी x square is equal to हो गया ट्वेंटी फाइव।
अच्छा, अब एक्स स्क्वायर अगर 25 हो गया तो एक्स हमारा कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा हमारा अंडर रूट 25, यानी 20, इसका मतलब क्या, अंडर रूट का मतलब ये स्क्वायर हम इधर गया तो ये रूट ही तो बनेगा ना, यानी स्क्वायर रूट निकालना है 25 का, निकाल लेते हैं तो एक्स के कितना हो जाएगा, 5 ही तो होता है। तो आ गया भैया, बात खत्म हो गई हमारी यहीं पर। अब हमें क्या पूछ रहा था, इसका आधार पूछ रहा था ना, तो यानी अगर हमें बेस पूछ रहा था यानी कि आधार, तो आधार तो हमारा था फोर एक्स, कितना है फोर एक्स ना, तो हम यहीं पर एक्स की वैल्यू रख लो, और क्या, एक्स की वैल्यू कितनी है 5, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो यानी इसका मतलब 20 सेंटीमीटर इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन में है क्या, हाँ तो फोर्थ ऑप्शन तो है, तो यानी फोर्थ ऑप्शन जो होगा इसका करेक्ट होगा कितना, 20। बताओ बात आई समझ में, इजी था क्वेश्चन, एकदम मक्खन क्वेश्चन था। चलो अगला देखते हैं। अगला जो दिया गया है question paper के हिसाब से क्वेश्चन नंबर 62। अब इसमें हम कैसे सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर 62 को हम कैसे सॉल्व करेंगे। यहां पर दिया गया है कि the ratio of radii of two cylinders is two is to three and the ratio of their height is five is to three, तो the ratio of their volumes will be. आसान क्वेश्चन, ये भी लगा लोगे। दो लंब वृत्तीय बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है और उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पांच अनुपात तीन है, तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। अब इस क्वेश्चन में देखो, ये कह रहा है कि दो बेलन है, क्वेश्चन समझ लेना पहले, उसके बाद सॉल्व करें। दो बेलन है, ऐसे करके दो बेलन है, ठीक है, और इन दो बेलन की, मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, समझ लेना ये बेलन है, ठीक है। तो यहां पर ये कह रहा है कि इनका जो, अ, अ, मतलब इनकी त्रिज्याओं का जो अनुपात है इनके रेडियस का, वो टू इज टू थ्री है, यानी ये अगर टू हो तो इसका कितना हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा। और इनकी ऊंचाइयों, इनकी हाइट का अनुपात यानी रेशियो है फाइव इज टू थ्री, यानी अगर इसकी हाइट फाइव है तो इसकी हाइट थ्री हो गई, ऐसा कुछ दिया गया है। समझ में आ गई बात। अब ये पूछ रहा है कि इनके वॉल्यूम यानी वी वन और वी टू का रेशियो क्या होगा। अच्छा, ये इसको हम क्या मान लेते हैं, इसको आर वन मान लो और इसको आर टू मान लो और इसको एच वन मान लो और इसको एच टू मान लो, बात खत्म। अब हमें वॉल्यूम बताना है तो वा-, अ, क्या होता है वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, पता है ना। देखो आयतन याद करने के लिए कोई भी फॉर्मूले की जरूरत नहीं पड़ती। आयतन क्या होता है कि आधार का परिमाप गुणे ऊंचाई, क्या होता है, यही तो होता है, गलत, आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई, यानी area of base into height. तो एरिया कैसा है इसका, इसका बेस कैसा है, सर्कुलर है, तो इसका एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर। तो इस वाले का हो जाएगा pi R one square H one upon इसका हो जाएगा pi R two square H two. बताओ बात आई समझ में। पाई से पाई ये कैंसिल कर दो, आर वन हमारा कितना है टू, तो यहां पर टू का स्क्वायर कर दो इंटू आर टू कितना है थ्री, तो यहाँ थ्री रख लो, ठीक है। यहां पर कितना है फाइव, ऊंचाई इसकी देखो यहां पर कितना हो जाएगा, ये हो गया हमारा आर वन हो गया, आर वन का स्क्वायर कितना हो गया टू, और इसकी ऊंचाई कितनी है फाइव, तो यहां पर थ्री रख के एच वन कितना रखोगे फाइव रखोगे। बताओ बात आई समझ में, कंफ्यूज तो नहीं हुए ना। यहां पर केवल मैं केवल आप लोगों को याद रखने के लिए केवल ऐसा बता रहा हूं कि यहां पर आर वन का स्क्वायर इंटू एच वन, तो आर वन तो हमारा टू है तो टू का स्क्वायर, एच वन हमारा फाइव है तो इसी एक सिलेंडर का, ठीक है ना, एक सिलेंडर, दूसरे सिलेंडर का उसके नीचे रख लो, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, ठीक है, are to कितना थ्री है ना, तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा, ये हो गया हमारा थ्री। बताओ बात आई समझ में। तो यहां पर हम इसको सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व तो हो ही जाएगा। तो टू का स्क्वायर हो गया फोर इंटू फाइव, थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन इंटू थ्री, सही है, तो हो गया फोर फाइव जा ट्वेंटी अपॉन नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, यानी इनका अनुपात, यानी इनका अनुपात यानी कि रेशियो, अनुपात का मतलब क्या, रेशियो, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होना, मैं दोनों में बोल रहा हूं इसीलिए। तो इनका जो रेशियो होगा वो कितना हो जाएगा twenty is to twenty seven, यानी बीस अनुपात सत्ताईस। बताओ सही है ना, समझ में आ गया सबको। यहां पर क्या है कि जो हम मतलब ऑप्शन देखोगे तो इसमें सेकंड ऑप्शन जो होगा ये हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। ये चीज याद रखिएगा कि इस पेपर में ए बी सी डी नहीं आता, इस क्वेश्चन में जो ऑप्शन होंगे वो वन टू थ्री फोर करके होंगे, ठीक है, वन टू थ्री फोर करके होंगे। समझ में आ रही है बात। तो यह आसानी से इस तरह से आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चीजें समझ में आ रही होंगी, अगर नहीं समझ में आ रही ना बच्चा तो वीडियो को दोबारा से देख लेना और हर चीज समझ में आ जाएगी। और फिर भी अगर नहीं समझ में आएगा तो टेलीग्राम पर आ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है, वहां पर आ जाना। जो चीजें नहीं समझ में आएंगी वो मुझसे डायरेक्टली पूछ लेना टेलीग्राम पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर नहीं, बहुत से बच्चे कहते हैं लिंक से नहीं हो पा रहा, तो उनके लिए है कि वो केवल अगर Instagram उनके में इंस्टॉल होगा तो उसमें at the rate N V S S G, ठीक है, ये सर्च करना N V S S G, ठीक है, यानी N V S Navodaya Vidyalaya समिति, और ये क्या है एस जी का मतलब Shravan Guruji, तो ये याद रखना N V S S G, ये सर्च करोगे तुरंत ही ग्रुप में ज्वाइन हो जाओगे, ठीक है बच्चा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बहुत ही हलवा है, ठीक है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही स्वादिष्ट है। एक बार क्वेश्चन देखो क्या लिखा है। लिखा है one card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards, calculate the probability that the card will be an ace. समझ में आ गया, ये जुआरियों वाला क्वेश्चन है। ये कहा कि अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है और वह पत्ता इनका इक्का होगा, इसकी प्रायिकता क्या है, ठीक है, यानी इसके प्रायिकता का प्रकलन कीजिए। तो एक चीज बताओ, ताश खेले हो कि नहीं खेले हो? नहीं खेले हो? चलो खेल लेना, देखो मैथ में भी आता है, मुझसे पापा मारेंगे बहुत, ठीक है। तो यहां पर है तो गंदी आदत, लेकिन थोड़ा सा सीखे रहो क्या है कि जैसे जो हमारे ताश के पत्ते होते हैं ना, जो प्ले कार्ड्स होते हैं, ये याद थोड़ी चीज समझ लेना, प्ले कार्ड्स यानी जो ताश के पत्ते होते हैं, ताश की गड्डी कह लो, ताश की गड्डी में कितने पत्ते होते हैं? कुल बावन पत्ते होते हैं, ठीक है, ये बात आई समझ में, कुल बावन पत्ते होते हैं। और उसमें देखो, उसमें इक्का, ठीक है, इक्का, फिर बेगम यानी क्वीन, फिर बादशाह, है ना, ये होता है, और उसके बाद एक होता है गुलाम या जोकर जो भी लोग कहते हैं, ठीक है, ऐसे होते हैं चार। तो यहाँ पर अभी मेरे पास है नहीं, नहीं मैं दिखा देता, लेकिन जिस दिन मैं पढ़ाऊंगा ये पूरा चैप्टर ना, उस दिन आपको सारे ताश के पत्ते दिखा दूंगा, ठीक है। इक्का, इक्का सबके चार होते हैं, ठीक है, बेगम चार होती है, बादशाह चार होते हैं और गुलाम चार होते हैं, ठीक। तो कितने हो गए? चार, चार, आठ, चार, तीन, बारह, चार, चौक, सोलह, सोलह पत्ते तो यही हो गए, सही है। और बाकी जो बचे ना वो क्या होते हैं, वो होते हैं बाकी पत्ते दो से लेकर दस तक, यानी काउंटिंग होती है। इक्का तो एक हो गया, ठीक है, बाकी दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस और गुलाम बेगम बादशाह, ये इतना तेरह तेरह पत्ते होते हैं। तो यहां पर देखो, अगर मान लो कोई भी ताश की गड्डी है और उसको वेल सफल मतलब अच्छी तरह से फेंक लिया जाए, तो उसमें से इक्का आने की पॉसिबिलिटीज क्या होगी, ठीक है, इक्का आने की प्रायिकता यानी संभावना क्या होगी। तो एक चीज बताओ, कुल कितने पत्ते हैं भाई? बावन पत्ते हैं ना, और उसमें से अगर इक्का निकालना हो तो इक्का कितने हैं उसमें? चार हैं, यानी इन्हीं चार में से कोई एक पत्ती आएगी, ठीक है, इन्हीं चार में से कोई एक पत्ती आएगी। तो इसका मतलब इन चार में से जो चार टाइप होते हैं ना, चार टाइप ऐसे करके कुछ होते हैं, एक ये होता है और एक ये होता है और एक जो है ऐसे करके, ऐसे करके ऐसे होता है। मेरी आर्ट अच्छी नहीं समझ लो खाली क्या है ये, ठीक है, एक ऐसे होता है और एक और कोई होता है ना, हाँ, एक ऐसे करके ऐसे, फिर ऐसे करके होता है, इसे चार होते हैं, चार होते हैं ना। तो यानी इसमें से इन चारों में से कोई एक आएगा, कहने का मतलब यह है फोर अपॉन फिफ्टी टू। तो यहां से ये अगर हम बावन पत्तों में से कोई एक पत्ता खींचते हैं तो उसमें इक्का आने की पॉसिबिलिटीज क्या होगी, यानी चार पत्ते हैं, कोई भी निकल सकता है उसमें से। तो चार इक्के चार, चार इक्के चार, चार तीन बारह, यानी इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, एक बट्टे तेरह, ठीक है, समझ में आ गया। तो इक्का तो निकाल लोगे, बेगम पूछेगा तब भी एक बट्टे चार तेरह, बादशाह का पूछेगा तब भी एक बट्टे तेरह, गुलाम का पूछेगा तब भी एक बट्टे तेरह, मतलब किसी का भी पूछेगा तो उसका आंसर एक बट्टे तेरह आएगा। और प्रोबेबिलिटी मैं आपको पढ़ा दूंगा, एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, वहां पर प्रोबेबिलिटी पढ़ा दूंगा, वहां पर आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो ऑप्शन देख लो क्या सही है क्या। तो यहाँ पर हमारे हिसाब से तो इसमें ऑप्शन वन जो दिया गया वन अपॉन थर्टीन, ये बिल्कुल करेक्ट होगा। बताओ, बात आई समझ में, आसान था ना, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हाँ, ये क्वेश्चन है 64। तो क्वेश्चन नंबर 64 में क्या कहा बाबू, ये कहा कि the equation representing the Y axis is, Y अक्ष को दर्शाने का समीकरण क्या है। जब भी हमें वाई एक्सिस, देखो ऐसे होता ना, ये ऐसे ऐसे, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है, ठीक है, ये एक्स डैश और ये वाई डैश। एक चीज देखो, याद रखने का तरीका देख लो, अगर हमें ए, क्या कह रहा है, वाई एक्सिस दर्शाना है, तो यानी केवल हमको ये दिखाना है, केवल हमको ये दिखाना है। तो अगर हमको ये दिखाना है तो x को जीरो कर दो और क्या, तो x इक्वल्स टू जीरो, यानी हमारा ऑप्शन वन जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, याद रख लेना, ठीक है। तो जब y एक्सिस दिखाने की बात कहेगा तो x इक्वल्स टू जीरो, और अगर x एक्सिस को दिखाने को कहेगा तो y इक्वल टू जीरो कर देना, ठीक है। बस ये क्वेश्चन आसानी से लग जाएगा। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा, इसका ऑप्शन तो एक सही है ना, चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा पड़ेगा, ठीक है, हो सकता है कुछ बच्चों ने पढ़ा भी हो, और वैसे अगर नहीं पढ़े होगे ना तो नाइन्थ में आपको मिलने वाला है बहुत कायदे से ये क्वेश्चन। दिया गया है ऑन डिवाइडिंग टेन एक्स की power four plus seventeen x cube minus sixty two x square plus thirty x minus three by two x square plus seven x minus one gives the quotient, यानी दस एक्स की घात चार प्लस सत्रह एक्स की घात तीन माइनस बासठ एक्स की घात दो प्लस तीस एक्स माइनस तीन को दो एक्स की घात दो प्लस सात एक्स माइनस एक से भाग देने पर भागफल क्या आएगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का कुछ लोग कहेंगे इसकी शॉर्ट ट्रिक बताओ, कुछ लोग कहेंगे इसको डेरी, डेरिवेटिव सीखो, ज्यादा फायदे में रहोगे, ठीक है। यहां पर देखो क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये कह रहा है ना कि टेन एक्स की power four plus seventeen x cube minus sixty two x square plus thirty x minus three, हाँ, और किससे इसने कहा डिवाइड करने के लिए, इसने कहा बाबू कि two x square plus seven x minus one से डिवाइड करो। हाँ, अब इसको इतना बड़ा डिवाइड करना है, बहुत ध्यान से देखना, एक बार समझ गए तो समझो बेड़ा पार, है ना, फिर इस तरह के क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। देखो यहां पर क्या कहा इसने कि हमको यहां पर टू को टेन को डिवाइड करना है तो कितने टाइम होगा, टू फाइव सा टेन, यानी दो पंचे दस, ये तो पता ना, दो पंचे दस हो गया, ये लिख लिया। यहां पर एक्स स्क्वायर है और यहां पर एक्स की पावर फोर है, तो एक्स स्क्वायर को कितने से मल्टीप्लाई करें कि एक्स की पावर फोर हो जाए। भाई एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर से गुणा कर दो तो एक्स की घात चार आ जाएगा। बताओ समझ में आई। अब इसी को गुणा कर लो तो कितना हो जाएगा, दो पंचे दस, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर से गुणा हो गया एक्स की घात चार, प्लस है यहां पर तो प्लस लगाओ, फिर सात का पांच से करोगे तो हो जाएगा सात पचे पैंतीस, एक्स का एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स की घात तीन हो जाएगा, यानी एक्स क्यूब हो जाएगा, माइनस है यहां पर तो माइनस लगा लो, एक का पांच एक्स स्क्वायर से यानी फाइव एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये फाइव एक्स स्क्वायर हो गया। बताओ बात समझ में आई। अब जैसे डिवाइड करते हो बाबू, तो डिवाइड करने में अगला स्टेप क्या करते हो, डिवाइड माइनस ही तो करते हो, तो माइनस करने पर इनकी जो साइन है वो क्या होते हैं, चेंज हो जाते हैं, इनके जो निशान है नीचे वाले के वो चेंज हो जाते हैं, यानी ये प्लस ये माइनस सेम हो गया तो कट गया, ये प्लस है ये माइनस है, ठीक है, और तो प्लस माइनस का सोल्यूशन तो माइनस होता है, और बड़े के आगे माइनस लगा इसलिए यहाँ माइनस लगाओगे। 15 माइनस सेवन करोगे कितना हो जाएगा, 15 माइनस सेवन करोगे कितना होगा, 8 हो जाएगा, और 2 माइनस वन करोगे कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, यानी हो जाएगा एटीन एक्स क्यूब, ठीक। फिर प्लस माइनस का सॉल्यूशन माइनस होगा, बड़े के आगे माइनस है इसलिए माइनस लगेगा। बासठ में से पांच घटाओ तो बारह में से पांच जाएगा तो, तो सात हो जाएगा, और ये पांच हो गया यानी फिफ्टी सेवन, और ये हो गया एक्स स्क्वायर। फिर बाकी जो बचे हो उसको वैसे ही लिख देना, ठीक है, ये हो गया। अगले स्टेप में भी वही सेम चीज करनी है। देखो ये माइनस है तो यहां माइनस लगा लेना पहले, ठीक। अब देखो कितनी बार में जाएगा, टू नाइन जा एटीन, तो यहां नाइन लिख लेना, ठीक है, टू दो नौ अट्ठारह ना, तो यहां नौ लिख लेना। फिर एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स क्यूब है, तो एक्स स्क्वायर का किससे मल्टीप्लाई करो कि एक्स क्यूब हो जाए, तो एक्स से कर लो भाई, एक्स से कर लो, वो कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब हो जाएगा। तो ये माइनस है तो प्लस माइनस का ये प्लस ये माइनस तो माइनस हो गया, टू नाइन जा यानी एटीन, दो नौ अट्ठारह, एक्स स्क्वायर और एक्स का मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स क्यूब हो जाएगा, प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई करोगे माइनस हो जाएगा, सेवन नाइन जा नौ सते तिरसठ यानी सिक्सटी थ्री हो गया ना, और एक्स का एक्स से मल्टीप्लाई किया तो एक्स स्क्वायर हो गया, यहां माइनस है यहां माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन का नाइन से करोगे नाइन एक्स से तो ये नाइन एक्स हो जाएगा। फिर अगला स्टेप वही कि माइनस करना सब्ट्रैक्ट करना, तो साइन चेंज हो जाते हैं, ये प्लस हो गया, ये माइनस है तो प्लस हो गया, ये प्लस है तो माइनस हो गया, सही है। अब ये निपट गया, ठीक है ना, क्योंकि दोनों सेम है, प्लस माइनस है। अब यहाँ माइनस प्लस का सॉल्यूशन तो माइनस होता है, बड़े के आगे प्लस इसलिए प्लस लगेगा, तो आगे प्लस लगाने की कोई जरूरत है नहीं। थर्टीन माइनस सेवन कितना हो जाएगा, three four five six seven one यानी सिक्स हो गया, है ना, और यहां पर बचेगा फाइव, ठीक है, यहां पर कितना बचा फाइव, तो फाइव माइनस फाइव तो जीरो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर। बताओ इतनी बात है समझ में। प्लस माइनस का सॉल्यूशन माइनस होगा, बड़े का आगे प्लस है इसलिए प्लस लगेगा। थर्टी माइनस नाइन करोगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी माइनस नाइन करोगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन एक्स, तो ये एक्स हो गया, और ये माइनस थर्टी यहां ऐसे लिखा रहेगा। अब बात आई समझ में, किसी को कोई दिक्कत, सॉरी थर्टी क्या है, ये थ्री है, अब ये तो गलत हो जाता है, ये थ्री है ना तो ये थ्री रहने दो, अपने पास से कहां से थर्टी बढ़ गया, तो ये थ्री है ना, तो यहां पर हमने थ्री रख लिया। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, देखो किससे कटेगा। अगर हम यहां पर टू से देखें तो टू थ्री जा सिक्स यानी थ्री से कटेगा, प्लस है दोनों तो प्लस लगा लो, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, टू थ्री जा सिक्स। यहां पर कितना एक्स स्क्वायर है तो कोई दिक्कत नहीं है, एक्स स्क्वायर, तो अब यहां सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर लो, टू का थ्री से करोगे टू थ्री जा सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बताओ सही है ना। फिर प्लस है और ये भी प्लस है तो प्लस ही रहेगा, सही है यहाँ पर। अच्छा ये thirty minus nine twenty one x हुआ था ना, तो सेवन थ्री जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन एक्स, ठीक है, ट्वेंटी वन एक्स, बताओ बात है। और ये माइनस ये प्लस है तो माइनस प्लस का माइनस हो जाएगा और वन थ्री जा थ्री हो जाएगा। अब फिर सब्ट्रैक्ट कर लो, फिर घटा लो, ये माइनस ये माइनस ये प्लस, अपोजिट साइन हो गए तो सारे के सारे क्या हो गए, कट गए, यानी जीरो हो गया। अब हमारा यहां से आ गया, हमारा यहां से आंसर आ गया। क्या आंसर आ गया, आंसर में क्या था भैया, ये हमारा आंसर, यही हमारा आंसर है। तो ऑप्शन में देखो है क्या, five x square minus nine x plus three, option two, तो यानी दूसरा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। समझ में आ गया हाँ। तो थोड़ा सा बड़ा ये समझाने में बड़ा हो गया, नहीं तो अगर आप करोगे ना तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा जल्दी से। और भी मैं इसके अलग से, इसको भी अलग से पढ़ाऊंगा, तो रेगुलर रहिए, ठीक है। किसी भी दिन जिस दिन भी मूड होगा उसी दिन ये सारे चीजें मैं पढ़ा के कंप्लीट कर दूंगा। तो चलो अगला देखते हैं फिर। अगला क्वेश्चन क्या है, कहां तक हुआ, सिक्सटी फाइव। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया गया है सिक्सटी सिक्स। ये इजी क्वेश्चन है, ये काफी बच्चे खुद से ही कर लेंगे। यहां पर क्वेश्चन दिया गया है कि the angles of a pentagon are x और x plus twenty, x plus forty degree, x plus sixty degree and x plus eighty degree. The smallest angle of the pentagon is. कह रहा है एक पंचभुज के कोण, पंचभुज है यानी जिसकी पांच भुजाएं हैं। पंचभुज का मतलब क्या होता है, जिसकी पांच भुजाएं हो, ठीक है। कोण x, x प्लस बीस, x प्लस चालीस, x प्लस साठ तथा x प्लस अस्सी है। तो पंचभुज का सबसे बड़ा कोण क्या होगा, है ना। अब यहां पर हमको पता है कि भाई पंचभुज जो होते हैं पेंटागन, उनके सभी आंतरिक कोणों का योग यानी सम ऑफ इंटरनल एंगल्स जो होते हैं वो कितने होते हैं, फाइव हंड्रेड फोर्टी होता है। ये तो पता है कि फाइव हंड्रेड फोर्टी होता है। अब यहां पर हमें फाइव हंड्रेड फोर्टी यानी कहने का मतलब सभी को जोड़ दो, सभी का सम कर लो और उसके बाद एक बता देना कि फाइव हंड्रेड एट्टी के इक्वल है, यानी x plus x plus twenty plus x plus forty plus x plus sixty plus x plus eighty is equal to five hundred forty. बस समझ में आ गया। वन टू थ्री फोर फाइव, तो यानी ये फाइव एक्स हो गया। Forty twenty sixty, sixty one twenty, eighty two hundred, यानी ये टू हंड्रेड दो सौ हो गया। यानी एक्स को हमने जोड़ लिया और ये नंबर्स को हमने ऐड जोड़ लिया, ठीक है। तो ये हो गया इक्वल्स टू फाइव हंड्रेड फोर्टी के। तो five x is equals to कितना हो जाएगा, five hundred forty minus two hundred, ठीक है। तो five x is equals to कितना हो जाएगा भाई, देखो जीरो फोर माइनस ये हो जीरो, फाइव माइनस टू हो जाएगा थ्री, सही है, थ्री हंड्रेड फोर्टी। तो ठीक है, तो एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, थ्री हंड्रेड फोर्टी अपॉन फाइव, तो फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव एट जा फोर्टी, यानी एक्स इक्वल्स टू कितना हो गया सिक्सटी एट।
अब इसने पूछा कि बाबू सबसे छोटा कोण यानी स्मॉलेस्ट एंगल, तो सबसे छोटा कोण क्योंकि x है ना तो उससे बड़ा x प्लस ट्वेंटी तो बड़ा होता चला जाएगा, तो सबसे छोटा हमारा 68 डिग्री होगा। तो इसका मतलब इसका ऑप्शन जो है वो 4 बिल्कुल करेक्ट है। बताओ बात आ रही समझ में? आसान था ना, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखना, बहुत ही ध्यान से देखना अगला क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन नंबर 67, काफी बड़ा क्वेश्चन है और लगाओगे तो आसानी से लग भी जाएगा, बस क्वेश्चन थोड़ा सा समझने में टाइम लगेगा। देखो क्या है, water is pouring into a cuboidal reservoir at the rate of 60 litre per minute. If the volume of reservoir is 108 cubic meter, then number of hours to fill the reservoir is. बढ़िया क्वेश्चन। यहां पर क्या है, एक कुंड के अंदर से 60 लीटर प्रति मिनट की दर से पानी गिर रहा है। यदि कुंड का आयतन 108 घन मीटर है तब कुंड को भरने में लगने वाले घंटों की संख्या क्या है? अच्छा ठीक है भाई, समझ गए तुम्हारी बात। यहां पर सबसे पहली चीज तो एक टैंक है ना, ये क्वेश्चन समझ लेना, फिर हम बात करेंगे इसके बारे में। पहले तो क्वेश्चन समझ लेते हैं। ये कह रहा ना बाबू कि एक टैंक है और इस टैंक में, इस टैंक का जो वॉल्यूम है यानी जो आयतन है वो दिया गया है 108 घन मीटर, यानी एक सॉरी एक सौ आठ, एक सौ अस्सी लिख दिया मैंने, 108 मीटर क्यूब ये दिया है, यानी इसमें इतना पानी आ सकता है। अब ये कह रहा है कोई पानी है, यहां पर कोई नल लगा है और यहां पे पानी गिर रहा है और इसकी जो स्पीड मतलब ये क्या है, इस ये एक मिनट में, एक मिनट में 60 लीटर पानी गिरा रहा है, एक मिनट में 60 लीटर। तो ये बताना है कि ये कितनी देर में भर जाएगा, ठीक है, ये बताना है कि ये कितनी देर, यानी पहले तो एक काम हम ये करते हैं कि इसका जो वॉल्यूम दिया गया है, आयतन जो दिया गया है, इसको हम किसमें, यानी 108 मीटर क्यूब दिया है, इसको अगर लीटर में बदलना हो तो ये याद रखना कि एक मीटर क्यूब में, 1 मीटर क्यूब में 1000 लीटर होता है। कितना? 1 मीटर क्यूब में 1000 लीटर, ठीक है। तो इसका मतलब अगर हम ये निकालें तो ये कितना हो जाएगा, 108 इंटू 1000 लीटर, ठीक है, 1000 लीटर। तो यानी इसका मतलब कितना हो गया, 108 चल जा, ठीक है, 1 2 3, पेन रुक जाता है ना, इसको बोल रहा था चल जाओ। अब यहां पर ये इतना आ गया। अब यहां पर यह भी दिया गया है कि एक मिनट में कितना पानी गिराता है, एक मिनट में 60 लीटर, यानी 60 लीटर पानी होता है एक मिनट में। तो एक लीटर पानी कितना टाइम लगेगा, एक बटे साठ मिनट, यानी वन अपॉन सिक्सटी, वन लीटर है ना। और हमें इतना पानी बताना भैया कितने घंटे में भरेगा, तो टेन थाउजेंड कितना है, वन लाख एट थाउजेंड, पता नहीं, इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, हाँ तो एक लाख ही तो है, ठीक है, ये वन लाख एट थाउजेंड, ठीक, ये इतना हो गया। इतना लीटर इसमें कितनी देर में लगेगा, तो ये मल्टीप्लाई कर दो, तो one upon sixty into one zero eight zero zero zero, और ये जीरो से जीरो कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, हाँ, सिक्स फोर बचा, सिक्स एट जा फोर्टी एट, यानी eighteen, one thousand eight hundred minute. कितना लगेगा? One thousand eight hundred minute. Minute, इतना मिनट बताने में अच्छा नहीं लग रहा, तो इसको आर में चेंज कर लो, घंटे में। तो इसको अगर हमें घंटे में चेंज करना हो तो इसे हम सिक्सटी से डिवाइड कर दें, बस ये घंटा बन जाएगा और का, सही है। तो जीरो से जीरो कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, ये हो गया जीरो, यानी कुल कितना टाइम लगेगा बाबू? थर्टी आवर्स, यानी कुल तीस घंटे में ये टैंक भर जाएगा। ऑप्शन में है क्या? ऑप्शन में हाँ तो यानी थर्ड ऑप्शन जो होगा ये इसका करेक्ट आंसर होगा। बताओ बात आ गई समझ में? तो जितने भी बड़े क्वेश्चन थे देखो कितने इजीली लग जा रहे हैं, केवल समझाने में टाइम लग रहा है, एक बार आप समझ जाओगे तो खुद से लगा कर देखोगे तो बिल्कुल भी आपको इन सब क्वेश्चन को सॉल्व करने में टाइम नहीं लगेगा। ठीक है, चलो फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है सिक्सटी एट। ये क्वेश्चन मैं लिख देता हूं, वैसे आपको स्क्रीन पे दिखेगा भी, लेकिन फिर भी मैं लिख देता हूं। ठीक है, सिक्सटी एट क्या दिया गया? ये दिया गया है if x plus b upon a minus b, तो और x minus b upon a plus b, then x equals to what. ठीक है ना, यही क्वेश्चन है। क्या कह रहा है? यदि x प्लस बी बटे ए माइनस बी बराबर x माइनस बी बटे ए प्लस बी, तब x का मान क्या होगा। अब इस क्वेश्चन को अगर हमें लगाना हो तो हम कैसे लगाएंगे? बहुत ही आसान तरीका है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेना, यानी तिरिया गुणा कर लेना। ठीक है, यहां पर हो जाएगा हमारा x प्लस बी का गुणा किससे कर लोगे? A प्लस बी से कर लेना। ठीक, और यहां पर इसका मल्टीप्लाई से, यानी इसका गुणा इससे कर लेना। ठीक है, तो यानी x माइनस बी का गुणा कर लोगे a माइनस बी से, बस खत्म बात। अब कैसे कैसे खत्म बात, आंसर कहां आया? तो आंसर आ गया भैया, ब्रैकेट खोलो तो x का a से मल्टीप्लाई करोगे ए एक्स, ठीक है, b का a से मल्टीप्लाई करोगे, सॉरी यहां पर ये, ये उल्टा लिख रहे हैं ना, यहां पर हो जाएगा हमारा x का a से मल्टीप्लाई करोगे a, x का b से मल्टीप्लाई करोगे तो बी एक्स, प्लस a का b से मल्टीप्लाई करोगे ए बी, प्लस b और b का मल्टीप्लाई करोगे तो बी स्क्वायर। यही सेम चीज यहां पर कर लेना, x का a से मल्टीप्लाई करोगे ए एक्स, ये प्लस है ये माइनस है तो ये मल्टीप्लाई करोगे माइनस, x का b से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा बी एक्स, ये माइनस है ये प्लस है तो माइनस बी का a से मल्टीप्लाई करोगे तो ए बी, माइनस माइनस हो जाएगा ये प्लस बी का बी से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा बी स्क्वायर। खत्म बात। अब यहां पर देखो कुछ चीजें निपट जाएंगी, यानी यहां पर देखो इक्वल के दोनों तरफ अगर सेम चीजें हो तो उन्हें काट सकते हैं ना, तो ये ए एक्स ए एक्स ये सेम है, और कुछ कटेगा क्या? ये बी स्क्वायर ये बी स्क्वायर ये दोनों सेम है, है कि नहीं है? तो यहां पर हम क्या करेंगे, B x plus A B is equal to minus B x minus A B, सही है। एक काम करो, एक्स को एक्स के पास ले आओ, ठीक है, यानी ये बी एक्स है, इस बी एक्स को इधर ले आओ तो ये कितना हो जाएगा, बी एक्स, ये भी इधर आया तो ये हो गया प्लस बी एक्स, बताओ समझ में आया। और ये ए बी है, ये ए बी है ना, और ये भी ए बी है, तो ये, ये तो माइनस ए बी था, ये इधर लेके आओगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस ए बी हो जाएगा। बताओ बात आई समझ में इतनी। बी एक्स और बी एक्स ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, टू बी एक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा, टू बी एक्स। और A minus A B minus A B का सॉल्यूशन करोगे तो हो जाएगा माइनस टू ए बी, ठीक है, माइनस टू ए बी। हमें एक्स का वैल्यू पूछ रहा था कि एक्स कितना होगा, तो ये हो जाएगा minus two A B upon two B x. बताओ एक्स क्या होगा, एक्स की तो हमने वैल्यू निकालनी है तो एक्स नहीं रखना। यहाँ टू से ये टू कैंसिल, इस बी से ये बी कैंसिल, तो इसका मतलब जो एक्स आएगा वो कितना आएगा, एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा माइनस ए, तो x equals to minus A हमारा करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन में है क्या, तो बिल्कुल है, ऑप्शन टू जो होगा ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। बताओ बच्चा बात आई समझ में, बात आ गई ना समझ में। अरे अभी तक अगर वीडियो लाइक नहीं किया तो कम से कम वीडियो तो लाइक कर दो। जब किसी चीज का कोई भी पैसा नहीं मांग रहा हूं तो कम से कम वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बस इतनी सी ही डिमांड है। चलो फिर अगला देखते हैं, उम्मीद करता हूं कर दिया होगा आपने। अगला क्वेश्चन देखना, अगला क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है, एकदम मजा आ जाएगा देखकर। और ये क्वेश्चन है, एक एक चीज समझ लेना पहले। यहां पर कह रहा है क्वेश्चन नंबर 69 है, ठीक है। A road roller take 750 complete revolution to more once over to level a road. If the diameter of road roller, ठीक है, is 84 centimeter and height is 1 meter, then area of the road is, ठीक है। हिंदी में देख लो क्वेश्चन क्या है। हिंदी में दिखाया है कि किसी सड़क को समतल करने के लिए एक सड़क रोलर है ना को सड़क के ऊपर एक बार घूमने के लिए 750 चक्कर लगाने पड़ते हैं। यदि सड़क रोलर का व्यास 80 सेंटीमीटर दिया है, यहाँ इंग्लिश में दिया है 84 और हिंदी में 80, नहीं जबकि वो 84 होना चाहिए, 84 सेंटीमीटर हो और लंबाई 1 मीटर हो तो सड़क का क्षेत्रफल क्या होगा। अब इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन में बहुत ही इजी तरीके से क्वेश्चन को देखना। रो, रोड रोलर देखियो कि नहीं जिससे रोड बनती है, तो उसका देखो तो कुछ ऐसे होता है जो रोड को बराबर करता है ना, ऐसे ही तो कुछ होता है। अब मतलब मैं केवल बता रहा हूं ना, ऐसे नहीं होता तो मैं बता रहा हूं केवल ऐसे होता है। यानी ये कैसा होता है, ये सिलेंड्रिकल होता है, यानी ये बेलनाकार होता है। क्या होता है, बेलनाकार, यानी cylindrical, C Y L I N cylindrical, cylinder लिख दें समझ जाओगे ना, तो सिलेंड्रिकल होता है, ठीक है। अब यहां पर यह कह रहा है कि इसमें इसका जो व्यास दिया गया, क्वेश्चन समझना, जहां कह रहा है कि रोलर को सड़क के ऊपर एक बार घूमने के लिए 750 चक्कर लगाने पड़ते हैं, ये छोड़ दो अभी, इसकी बात बाद में करेंगे, ये तो सड़क का मामला है। यदि सड़क रोलर का व्यास 84, यानी अगर इसका डायामीटर, ठीक है, व्यास यानी कि डायामीटर डी, अगर दिया गया हो कितना, चौरासी, कितना दिया है, चौरासी, ठीक है, चौरासी सेंटीमीटर। और लंबाई यानी ये तो चौरासी दी गई है, और इसकी जो लंबाई है, इस रोलर की जो ये लेंथ है, ये क्या है, ये दिया गया है एक मीटर। यानी अगर इसको हम ऐसे करके ऐसे करके खड़ा कर दो, देखो समझना बात को, अगर ऐसे कर दो इसको तो ये क्या हो जाएगा, ये बेलन ही तो है, तो ये जो लंबाई थी यही इसकी ऊंचाई हो जाएगी। ये बात आई समझ में। तो यहां पर हम क्या करेंगे कि हम इसको मान लेते हैं कि जो लंबाई है वही उसकी ऊंचाई है। तो यहां पर क्या हो जाएगा हमारा, यहां पर हो जाएगा h is equal to L is equal to one metre, ठीक है। अब ये इसका व्यास दिया है, तो इसका पहले तो त्रिज्या निकाल लो, यानी इसका रेडियस। तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा, डी बाई टू होता है, यानी व्यास बटे दो, तो कितना हो जाएगा दो इक्के दो, दो चौका आठ, दो दूनी चार, यानी कितना हो जाएगा बयालीस सेंटीमीटर। ये तो हो गया इसका रेडियस, है ना, ये इसका रेडियस हो गया। लेकिन ये सेंटीमीटर में दिया है, पहले इसको मीटर में बदल लो। तो अगर मीटर में बदलोगे तो कितना हो जाएगा बयालीस बटे सौ, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता ना, तो बयालीस बटे सौ क्या हो जाएगा, ये मीटर हो जाएगा। बताओ बात आई समझ में। अब यहां पर देखो सारी चीजें तो ठीक है। अच्छा एक चीज देखो, जैसे ये मान लो कि ये हमारा रोलर है, इस पेन को मान लो कि ये रोलर है, तो ये जैसे ये यहां से अगर मान लो यहां से ये चक्कर लगाएगा, यहां से शुरू करता है तो यहीं पर आकर रुकेगा तो इसका एक चक्कर पूरा हो जाएगा। यानी ये यहां से यहां तक जाने में इसका कितना कितना डिस्टेंस कवर हो रहा है, जितना इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, जितना इसका कर्व सरफेस एरिया है, ठीक है ना। तो लेकिन ये कुल कितना चक्कर लगाता है, ये कुल चक्कर लगाता है 750 यानी 750 चक्कर लगाता है, है ना। तो सड़क का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो ठीक है भाई, सड़क का क्षेत्रफल जो होगा यानी एरिया ऑफ द रोड क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ द रोड, ये हो जाएगा कि 750 चक्कर हो गया, और इसका सीएसए यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, ये निकाल लो। अब वक्र पृष्ठीय ये हो गया 750, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जब भी निकालना होता है ना तो ये भी होता है आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई। तो आधार कैसा है, वृत्ताकार है, यानी इसका मतलब ये कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, है ना, यही तो होता है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या निकालोगे, पाई आर स्क्वायर एच, ये तो इसका क्या हो जाता है, आयतन होता है। मैंने इसके पहले क्वेश्चन बताया था। और जब भी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होता है तो आधार का परिमाप गुणे ऊंचाई होता है, यानी perimeter of base into height. तो पेरीमीटर कितना है, दो पाई आर, क्योंकि सर्कल है, और ऊंचाई इसकी एच है। समझ में आ गई बात ना, मैं बीच बीच में कंफ्यूज करता रहता हूं इसलिए ताकि आपको याद रहे। तो ये याद रख लेना, सीएसए ऑफ सिलेंडर यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, आधार का परिमाप गुणे ऊंचाई यानी perimeter of base into height, ठीक है, तो टू पाई आर एच हो गया। अब यहां से निकाल लोगे आसानी से, तो ये हो जाएगा 750 इंटू टू पाई की वैल्यू रख लो twenty two upon seven, R की वैल्यू कितनी है फोर्टी टू अपॉन हंड्रेड और एच की वैल्यू रख लो वन, बस खत्म बात। यहाँ इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू हो जाएगा, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन हो गया और फाइव वन जा फाइव, फाइव फिफ्टीन जा सेवेंटी फाइव, सही है। अब यानी फिफ्टीन सिक्स जा कितना नाइन्टी और नाइन टू जा एटीन, नाइन टू जा एटीन, वन नाइन्टी, यानी आंसर आ जाएगा one thousand nine hundred eighty metre square. कितना हो जाएगा सड़क का क्षेत्रफल? एक हजार नौ सौ अस्सी मीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा इसका आंसर। तो देखो बच्चा क्या इसका क्वेश्चन सही आ रहा है, इसमें कोई आंसर आ रहा है क्या? अगर ऑप्शन देखो तो ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट दिया है, one thousand nine hundred eighty, option four is the correct answer. समझ में आ गया, ठीक है ना। तो इजी क्वेश्चन से केवल समझने और देख लो कि, कि सीएचएस में किस तरह के पे, पेपर में क्वेश्चन आते हैं और आप भी अगर थोड़ी सी भी तैयारी कर लोगे तो आप एग्जाम क्रैक कर सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। अब ये क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का लोचा कुछ अलग है और ये मैंने पढ़ा दिया है, है ना, ये भी मैंने पढ़ा दिया है कि इसके लिए एक सेपरेट वीडियो पड़ी है, आप लोग जाकर उसे देख सकते हैं। उसका लिंक मैं चलो टेलीग्राम पर और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो वहां से जाकर या फिर आई वाले बटन पे भी आपको मिल जाएगा, यहां से आप देख लीजिएगा, है ना। और पार्ट वन भी देख लीजिएगा क्योंकि उसके टेन क्वेश्चन काफी अच्छे क्वेश्चन उसमें भी थे। अब यहां पर आता है क्वेश्चन की a boat goes some distance in upstream in six hours and covers the same distance in downstream in four hours. If the speed of stream is three kilometer per hour, then the distance is. हिंदी में देख लीजिए क्या है कि एक नाव कुछ दूरी धारा के प्रतिकूल छह घंटे में जाती है और समान दूरी को धारा के अनुकूल चार घंटे में तय करती है। यदि धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटे है तो वह दूरी क्या है। अब देखो यहां पर इस क्वेश्चन में एक तो नाव देखो नदी है, ठीक है, इसमें दो कंडीशन हो सकती है। क्या कंडीशन हो सकती है? या तो धारा इधर की तरफ होगी और नाव भी इधर की तरफ ही चलेगी, या फिर धारा इधर की तरफ होगी और नाव इसके अपोजिट साइड में चलेगी। तो इसको बोलते हैं अप स्ट्रीम और इसको बोलते हैं डाउन स्ट्रीम, ठीक है। यानी इसे बोलते हैं धारा के प्रतिकूल और इसे बोलते हैं धारा के अनुकूल। एक कंडीशन इन दोनों में देखो कि अगर मान लो जिधर की तरफ नाव चल रही है, जिधर की तरफ धारा चल रही है उधर की तरफ ही नाव चले, तो वहां पर क्या होता है, अगर मान लो इसकी चाल एक्स हो और इसकी चाल वाई हो, तो इस कंडीशन में क्या होती है कि इनकी जो चाल होती है, इन दोनों की जो चाल होती है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। कभी फील करके देखना कि जिधर की जैसे साइकिल चलाते हो ना, तो अगर मान लो पीछे की तरफ से हवा आ रही हो तो आपकी साइकिल भी तेज चलती है, और वहीं अगर अपोजिट साइड में आपको साइकिल चलाना हो, इधर से हवा आ रही है तो साइकिल आपकी धीमे चलती है। तो सेम वही कंडीशन यहां पर है कि जिस तरफ धारा और नाव की चाल एक ही तरफ हो तो उनकी चालें जुड़ जाती हैं, और अगर अपोजिट साइड में हो तो उनकी चालें घट जाती हैं, ठीक है ना। उसके बाद एक और सूत्र याद रखना, चाल बराबर दूरी बटे समय का। क्या याद रखोगे? चाल बराबर दूरी बटे समय, है ना।
यानी speed is equal to distance upon time, speed is equal to distance upon time. हमसे इस क्वेश्चन में कहा गया कि डिस्टेंस सेम है, चलो ठीक है, डिस्टेंस सेम है तो इसका मतलब distance is equal to speed into time हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में पहली लाइन पे देखो, पहली लाइन में कह रहा है अप स्ट्रीम छह घंटे में, यानी धारा के प्रतिकूल जो है वो छह घंटे में जाता है, है ना, धारा के प्रतिकूल, तो धारा के प्रतिकूल यही है। तो अगर ये छह घंटे में जाता है तो कितनी दूरी तय करेगा? देखो एक चीज तो और बताना ही भूल ही गया, यहां पर दी गई है कि जो धारा की चाल है वो तीन किलोमीटर है, यानी ये जो y है ये तीन है, और जो नाव की चाल है वो x ही मान लो। तो यहां पर क्या हो जाएगा कि जब धारा के अनुकूल वही चीज चलेगी तो वो चाल x प्लस तीन हो जाएगी, और धारा के प्रतिकूल अगर चलेगी तो x माइनस तीन हो जाएगी। ठीक है, धारा के प्रतिकूल जाता है तो छह घंटे का समय लगता है, इसका मतलब ये इसका कुल डिस्टेंस हो जाएगा। यही तो होता है भैया, स्पीड इंटू टाइम, तो ये हमारी स्पीड हो गई, ये टाइम हो गई। अगर धारा के अनुकूल जाता है, ठीक है, धारा के अनुकूल जाता है यानी डाउन स्ट्रीम, तो उसको लगते हैं केवल और केवल चार घंटे। बस हो गया हमारा क्वेश्चन ये। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लो, इसी को सॉल्व कर लो और आपका आंसर आ जाएगा। देखो यहां पर अच्छा ये कहा था डिस्टेंस सेम है, तो इसलिए हमने दोनों की डिस्टेंस जो है वो इक्वल कर ली। ये अनुकूल की चाल आ गई, डिस्टेंस आ गई, और ये प्रतिकूल की, ठीक है ना, तो दोनों को हमने सेम कर लिया। अब यहां पर इसको सॉल्व करो तो फोर का एक्स से multiply four x plus four three जा कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। ये सिक्स का एक्स से मल्टीप्लाई सिक्स हो गया, माइनस सिक्स थ्री जा एटीन हो गया, सही है। अब इसी को सॉल्व कर लो, एक्स की वैल्यू निकाल लो। फोर एक्स को सिक्स एक्स के पास लेके जाओगे तो ये प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस होगा कि नहीं होगा भाई, फोर एक्स इधर की तरफ गया तो माइनस फोर एक्स हो गया, और ये ट्वेल्व इधर था ही पहले से, एटीन को इधर लेके आओ तो ये माइनस है तो ये प्लस एटीन हो जाएगा। बताओ बात आई समझ में। सिक्स माइनस फोर एक्स करोगे हो जाएगा टू एक्स, ट्वेल्व और एटीन ये करोगे हो जाएगा थर्टी, ठीक है ना, सही है। Eight two six, sorry eight two ten carry one यानी थर्टी, तो एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा थर्टी अपॉन टू यानी टू वन जा टू, टू फिफ्टीन जा थर्टी, यानी एक्स इज इक्वल्स टू हो गई फिफ्टीन किलोमीटर पर, पर आवर। यानी ये क्या आ गया हमारा, ये आ गई हमारी नाव की चाल यानी स्पीड ऑफ बोट। हमसे क्वेश्चन में डिस्टेंस पूछा गया तो ठीक भाई डिस्टेंस हम निकाल लेते हैं। अगर हम देखो डिस्टेंस यही दोनों हैं तो इन दोनों में कहीं पर भी ना एक्स की वैल्यू रखोगे तो इसका आंसर सेम आएगा, ठीक है, क्योंकि डिस्टेंस सेम है। हम यहां पर इसकी वैल्यू रख के चेक कर लेते हैं तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस थ्री था ना, तो ये कितना हो जाएगा फोर एक्स की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन है, तो यहां रख लो फिफ्टीन, ठीक है, और ये प्लस थ्री तो कितना हो जाएगा four into fifteen and three eighteen, तो एटीन फोर जा सेवेंटी टू यानी बहत्तर, बहत्तर किलोमीटर।
सही है। तो ऑप्शन में है क्या? तो ऑप्शन में दूसरा ऑप्शन तो हमें सही दिख रहा है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट है। अच्छा, कहते इस वाले पे चेक करें क्या? तो इस वाले पे चेक, चेक कर लो, सिक्स एक्स माइनस थ्री दिया गया है, दिया है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर सिक्स और एक्स की वैल्यू रख लो फिफ्टीन, तो फिफ्टीन माइनस थ्री कर लो, है ना, तो कितना हो जाएगा six into fifteen minus three करोगे कितना होगा बच्चा, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व, ठीक है, तो सिक्स इंटू ट्वेल्व, तो बारह पंचे साठ, बारह छह बहत्तर, यानी ट्वेल्व सेवन जा सेवेंटी टू किलोमीटर। यानी कहने का मतलब यह है कि दोनों सिचुएशन में आंसर हमारा कितना आ रहा है सेवेंटी टू, यानी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी सेवेंटी टू, यानी ऑप्शन टू जो होगा ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। यानी ट्वेंटी क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह के क्वेश्चन के हो गए। अब हम अगली क्लास में दो हज़ार अठारह के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और अगर आपको इस पीडीएफ चाहिए, question paper का पीडीएफ चाहिए, तो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा बिल्कुल free of cost. Link description में दिया गया है, वहां से जाकर टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं और स्टडी मटेरियल और क्विज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पर आप उसका फायदा उठा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और बच्चा अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि हमारे हर क्लास की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। और हाँ, अपने फ्रेंड में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ेगा। तो भैया बांटो खूब जोर शोर से, सबको शेयर करो। और चलो फिर पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।